वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाली कोब वरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग भी बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को ज़रू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन गैरेक्टर जेनिफर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी हो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्होंने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में हो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसीन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते है उसे कमफटेवल फिल कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने अलाम विगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वक नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरी में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे, सैटरेडे, संडे और दो दिन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ्ट के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है गाय को अचानक से आईड आया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वह छुक कर जेनिफर को ऊपर की सीलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत ट्राय कि आप खुश भी नहीं हुआ एक घंडा बीथ गया और जेनिफर रेयलाइज करती है कि अब उसकी flight उसने miss कर दिया है वो गुसा होगे और सारी चीजों को गालिया देने लगके उसे ब्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी bottle दिये जेनिवर उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाये ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की bottle अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है wine की bottle ओपन करने के लिए मेरे पास opener भी है जेनिवर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक opener दिखाया इस पहरे दोनों बहुत अस्तिया उसने विरुबानी पी लिया था वो गाय को as a gesture एक चॉकलेट डेती है उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंडे बीट गए थे उसे पी करना था पर गाय के सामने इस तरी किसे टॉयलेट करना है उसे अजीब लगता है गाय ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज़ है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूढने के लिए गएती है और फिर टॉयलेट कर लेती है जनीफर ने भी अपने फियांसे के बार में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बार में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे के ड्राइंग बनाने लगते हैं काय ने जेनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी है पर जेनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती है जेनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे में मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकस करने लगे तुने भुगे थे तो जनिफर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुआ एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते है जनिफर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक कोवर कर थी हम एक बार ड्राइव पर गये थे वोई पर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उससे जनिफर के लीए फिलिक्स आ गए जनिफर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते है इंडिमेट होने के बाद गाय ने जेनिवर से गा यह तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो यह बाद जेनिवर को बहुत ही अजीब लगी वो उससे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाय को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुम्हें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचू थी एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वह उने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वह एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी building में accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहजाने इसी वज़ेस उसने सब कुछ किया था वो अपने pocket से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं police को call करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगदना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दी जेनिफर डर कर फिर से लिफ को start करने की कोशिश करती है पर गाये ने उसे पकड लिया जेनिफर स्ट्रगल करते हो लिफ की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्चॉल में इस लिफ में फस गए थे जेनिफर गुसा होकर अपने शूर से गाये को unconscious कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर गाये conscious था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जेनिफर के होश में आने के बाद गाये उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहाँ लिफ में हमारे बीच में कोई भी distraction नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए practically हमारे पूरी relationship इस lift में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और break up भी हो गया जेनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी उसने अपने फियांसे के लिए जो gift लाया था यह गाये ने चेक किया इसमें एक अच्छा सा shirt है जो गाये पहन लेता है गाये के बास भी एक gift है जिसमें सीगार, lighter और एक cutter है गुस्से में गाये ने lift का एक light तोड़ दिया फिर उसे idea आता है कि या light बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के portals उसने चट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिवर से कहता है कि तुम मुझे support दो मैं उपर जा कर इस lift को खोल दूँगा जैनिवर उस पर balloon नी करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा weight कम है और मैं जल्दी से तुमें open कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिवर ने गई वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा time spent किया मैं तुमें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे help करने के लिए मान जाता है और जैनिवर उपर आके उपर आने के बाद जैनिवर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रस्सी बना कर उपर वो आ जाता है जैनिवर ज़रा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब नीचे से गाय आया और उसे पकड़ कर फिसल लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजूर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिवर होश में आ गई लिफ्ट 13 थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्क नहीं करेगा हमें बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिवर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोड में जुटी सावित नहीं हो सकती तुम मैटकोस ने का तुम सब कुछ अभ कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जैनिवर उसे बहुत ही बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिवर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यों? गाय क्याता है कि मैं हर रोज तुम्हें देखता था तुम बहुत दी ब्यूटिफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोश नहीं कर पाता मैं हमेरे चासे सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल में एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडेंट हो गया उस पर चार्जेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो शिक्स मन्स में वो बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गे और उसे सिकुरिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओर्ड लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निक्सिन में हम देखते है कि मैट के साथ काम करने वाला सिकुरिटी गार्ड ये अपनी से उनकी हेल्प करने के लिए पहुश गया फ्रेन आया और लिफ को ओपन करने की कोशिश करता है पर ये सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस आता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी कीज उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जेनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो इसके बॉड़ी फ्रेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड जला सस्पिशेस होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ली कर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेकरा डाल कर जेनिफर की बाड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अब भी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडिस बिर में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है इसी के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहे दो तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया